श्री योग वाशिष्ट महारामायन निर्वान प्रकान राम ने पूछा है ब्रामा जिस निश्चे से बत्यमान विशोक हुए है फिर मुझे से कहिए वाशिष्टी जी बोले है राम जैसे सम्पूर ज्यानवानों का निश्चे है और जैसे वे वे वहार में सम्भ रहे हैं वे सुनो विश्टारोप जो कुछ जगत जाल तुमको भासित होता है वे निर्मल ब्रह्म सत्ता अपनी महिमा में इस्तित है जैसे समुद्र में तरंग इस्तित होते हैं और नाना प्रकार के उत्पन्न होते हैं वे जल रोपने जल से धिन नहीं वैसे जो गहन करने वाला है वह भी ब्रह्म है और जिसको भोजन करता है वह भी ब्रह्म है मित्र भी ब्रह्म है शत्र भी ब्रह्म है ब्रह्म ही अपने आप में इस्तित है ज्यानवान को सदा यह निश्चे रहता है ब्रह्म को ब्रह्म स्पर्श करता है तब किसको स्पर्श किया ए राम जी जिनको सदा यह निश्चे रहता है उनको राग दुएश कुछ दुख नहीं दे सकते ब्रह्म ही ब्रह्म में फुरता है भावरूब भी ब्रह्म है भावरूब भी ब्रह्म है कुछ भिन नहीं तब फिर राग दुएश की कलना कैसे हो ब्रह्म ही ब्रह्म का चिंतन करता है ब्रह्म ही ब्रह्म में इस्तित है ब्रह्म ही अहम अस्नी है ब्रह्म ही समे ब्रह्म ही आत्मा है और घट भी ब्रह्म है पट भी ब्रह्म है ब्रह्म ही से सारा जगत विस्तार को प्राप्त हुआ है हे राम जब सारवत्र ब्रह्म ही है तब राग राग की करना कैसे हो मिर्त्य भी ब्रह्म है शरी भी ब्रह्म है मर्ता भी ब्रह्म है और मार्ता भी ब्रह्म है जैसे ब्रह्म से रसी में सर्व भासित होता है जैसे भ्रम से रस्षी में सर्व भासित होता है वैसे आत्म में सुख्दुग मित्य है भोग भी ब्रह्म में है भोगने वाला भी ब्रह्म में है और भोगता देवी ब्रह्म में है निदान सर्वत्र ब्रह्म में है जैसे समुद्र में जो तरंग उपजते और मिड़ जाते हैं वे जल से भिन्न नहीं वैसे ही शरीर उपजते और मिड़ जाते हैं ब्रह्म ही ब्रह्म में हिस्तित है हे राम जल के तरंग जो मिर्त को प्राप्त होते हैं तो क्या हुआ वे तो जली है वैसे मिर्तक ब्रह्म ने जो मिर्तक देव ब्रह्म को मारा तो कौन मुआ और किसने मारा जैसे एक तरंग जल से उपजा और दूसरे तरंग से मिल दोने खटे होकर मिट गए सो सब जली जल है वहां मैं तू इत्यादी दूसरा कुछ नहीं वैसे आत्मा में जो जगत है तो आत्मा है अपने आत्मा हिस्तित है तेरा मेरा बिन्न कुछ नहीं जैसे स्वन में भूशन और जल में तरंग अभिन्न रूप है वैसे ब्रह्म और जगत में कुछ भेज नहीं हे राम जब पुरुष यथार्थ दर्शी है उसको सदा यही निश्चे रहता है और जिनको सम्य ज्ञान नहीं प्राप्थ हुआ उनको विपरिय रूप और का और भासित होता है पर वास्तों में ब्रह्म सदा एक रूप है ज्ञान और अज्ञान का भेद है जैसे रशी एक होती है प्रांतु जिसको सम्य ज्ञान होता है उसको रशी प्रतीत होती है और जिसको सम्य ज्ञान नहीं होता है उसको सर्प ज्ञान पड़ती है वैसे जो ज्ञानवान पुरुष है उसको सब ब्रह्म सत्ताई भासित है और जो ज्ञानी है उसको जगत नाना रूप भासित होता है और दुखदायक होता है पर ज्ञानवान को सुख रूप है जैसे अंधे को सब और अंधिकार और नेत्रवान को प्रकाश प्रतीत होता है वैसे इस सब जगत आत्म रूप होने पर भी ज्यानी को आत्म सत्ता सुक्रूप भासती है और अज्यानी को दुख दायक है जैसे वालग को अपनी परशाय में बेताल बुद्धी होती है दुख दायक और ज्ञानी को सुख रूप है यदि मेरे निश्चे पूछो तो यू है कि मैं सर्व मह ब्रह्म मिक्ति शुद्ध सर्व या प्यूं ना कोई मरता है ना उपजता है जैसे जल में तरंग में उपजते हैं और ना मिठते हैं सब जल ही जल है वैसे पंच बहुत भी आत्मा में है और जगत भी आत्म रूप है आत्म ब्रह्म ही अपने आप में हिस्तित है शरीर का नाश होने कर आत्मा का नाश नहीं होता मिर्तक रूप भी ब्रह्म है शरीर भी ब्रह्म है ब्रह्म ही अनेक रूप होकर भासित होता है ब्रह्म भीन शरीर आदिक कुछ सिद्ध नहीं होते हैं जैसे तरंग फ्रेन और पुलवले जल रूप हैं वैसे दिये कलना, इंद्रिया, इच्छा, देवता आदिक सब ब्रह्म रूप हैं जैसे भूशन सोन से भिन नहीं होता, सोन ही भूशन रूप होता है वैसे ब्रह्म से अलग जगत नहीं होता ब्रह्म ही जगत रूप है जो मूड है उनको दोयत करना भासित होती है फिरां, मन बुद्धी, एनकार, तनमात्रा और इंद्रियां सब ब्रह्म ही के नाव है और सुख दुख कुछ नहीं अहां मार्दी जो शब्द हैं उनमे भिन्न भिन्नी भावना करना व्यर्थ है अपना अनुभाव ही अन्नी की नाई परतीत होता है जैसे पहाड में शब्द करने से प्रति धोनी जो सुन परती है वे अपना ही शब्द है उसमें और की कल्पना एक मिथ्या है जैसे सोपन में कोई अपना सिर कटा दिखता है वैं व्यर्थ होने पर भी उसे में सत्य जान पड़ता है जिसको सम्यक ज्यान होता है उसको भ्रह्म नहीं होता है जिसको असम्यक ज्ञान होता है उसको ऐसे ही ब्रह्म होता है ठेराम ब्रह्म सरुशक्ति माने उसमें जैसे भावना होती है वही भासित होता है अरी ओूम अरी ओूम कर दो